वेल्काम तो लजीज कुपिंग मैं अमेट आपका लजीज कुपिंग में स्वागत करता हूँ आज हम कुछ बनाएंगे अलग वो क्या है ग्रेप्त अन्गूर का फ्लेवर आए रहते में आल्मेंट बदाम का फ्लेवर आए आज कल हम बुंदी का रहता आलू का रहता खाते काते बोर होगे बच्चे भी इस रहते को लाइक करते हैं कुछ मीठा मीठा फ्लेवर अंगूर और बदाम का फ्लेवर हल्का क्रण्ची तब से पहले लेंगे हम दहीं दो कप दहीं उसमें डालेंगे एक कप दूद्ध और उसमें हल्का कम मिठे के लिए चमच सीची हुई नाम से पता लगता है ग्रेप्स वालनट रहता तो इसलिए हम आलमेंट डालेंगे और साथ में थोड़े कटे हुए अंगूर अब मिठा भी हो गया खटा दहीने कर दिया थोड़ा नमकीन हो जाए नमक स्वादन साथ आदा चमच आदा चमच ताली मेंट पाउडर वाओ राइथा त्यार ग्रेप्स वालनट राइथा अब इसमें हम इसकी करेंगे प्लेटिंग प्लेटिंग तेल बदाम पंगूर ग्रेप्स आल्मेंट राइथा ग्रेप्स आल्मेंट राइथा त्यार करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दो कप दही एक कप दूद एक चमच पीसी चीनी क्रश की आल्मेंट्स कटे हुए ग्रेप्स नमक स्वाद अनुसार आधा चमच काली मिर्ष पाउडर सबसे पहले दो कप दही में एक कप दूद और मीठे के लिए पीसी चीनी डालेंगे इसके बाद क्रश आल्मेंट्स और कटे हुए ग्रेप्स टालेंगे इसके बाद नमक और काली मिर्ष टालेंगे इसी तरह लजीज ग्रेप्स आल्मेंट राइथा तयार है झाल झाल